नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग भारत की प्रमुख जनजातियों को जानेंगे। भारत की तो बहुत सारी जनजातियां हैं, लेकिन परीक्षाओं में कौन-कौन सी जनजातियां आती हैं उसके आधार पर इस वीडियो को तैयार किया गया है। इस वीडियो में दिए गए तथ्य निम्नलिखित परीक्षाओं के प्रश्न पत्रों के विश्लेषण पर आधारित हैं। कौन-कौन से प्रश्न पत्रों को देखा गया है? UPTGT 2001 से 2021, UPPGT 2000 से 2021 तक के सारे प्रश्न पत्रों को देखा गया है। यूपीपीएससी द्वारा आयोजित एलटी ग्रेड 2018 की परीक्षा, GIC, GDC, Uttar Pradesh assistant professor, DIET lecturer और यूपीपीसीएस के प्रश्न पत्रों के साथ साथ UGCNET 2008 से 2021 तक के प्रश्न पत्रों को देखा गया है। MP assistant professor 2018, Haryana assistant professor 2016 और 2019 का प्रश्न पत्र, Haryana PGT, RPSC assistant professor 2020, Uttarakhand lecturer 2020 और डीएसएसबी पीजीटी 2021 के प्रश्न पत्र। अन्य प्रश्न पत्रों को भी देखा गया है, कुछ को यहाँ पर मैंने लिस्टेड कर दिया है। इसके आधार पर मैंने अपना जो मैटर है उसको तैयार किया है और उम्मीद है कि इस वीडियो को देखने के बाद आपको कहीं और से इस टॉपिक को पढ़ने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो आइए शुरू करते हैं। देखिए, सबसे पहले हम लोग शीर्ष जनसंख्या वाली जनजातियां भारत में कौन-कौन सी हैं, तो रैंक दिया हुआ, पहले रैंक पे है भील, यानी सर्वाधिक जनसंख्या भील की पाई जाती है जनजातियों में। उसके बाद गोंड, फिर संथाल का नंबर आता है। अगला देखिए, शीर्ष अनुसूचित जनजाति जनसंख्या वाले राज्य कौन से हैं, तो इसमें मध्य प्रदेश में सर्वाधिक जनसंख्या अनुसूचित जनजातियों की पाई जाती है। उसके बाद महाराष्ट्र, फिर ओडिशा और राजस्थान का नंबर आता है। प्रतिशत की दृष्टि से शीर्ष एसटी जनसंख्या वाले राज्य या केंद्र शासित प्रदेश कौन से, ये जो भी आंकड़े आपको दिए जा रहे हैं 2011 के आधार पे हैं। तो इसमें सबसे पहले है लक्षद्वीप। तो केंद्र शासित प्रदेश में या राज्यों को ओवरऑल पूछा जाए तो लक्षद्वीप सबसे टॉप पे है। यहाँ पे 94.8% पॉपुलेशन जो है अनुसूचित जनजातियों की है। राज्यों की बात करता है तो इसमें पहला स्थान आ जाता है मिजोरम का, उसके बाद नागालैंड, मेघालय, अरुणाचल प्रदेश। और भारत का यदि आप देखना चाहेंगे कि कुल जनसंख्या में अनुसूचित जनजाति का प्रतिशत कितना है तो 8.6% है। एक तथ्य ये भी है, पंजाब, हरियाणा, चंडीगढ़, दिल्ली तथा पुडुचेरी में कोई भी अनुसूचित जनजाति नहीं पाई जाती। इसको याद रखेंगे, इससे भी प्रश्न पूछे जाते हैं। अब हम लोग भारत की प्रमुख जनजातियों को देखते हैं। ये जनजातियां कहाँ पाई जाती हैं। सबसे पहले देखते हैं टोडा, बहुत इंपॉर्टेंट है। नीलगिरी व इलायची पहाड़ियाँ में पाई जाती हैं तमिलनाडु में। क्वेश्चन कई तरह से पूछता है। टोडा जनजाति किस राज्य में पाई जाती है, तो तमिलनाडु में पाई जाती है। किस पहाड़ी पर पाई जाती है, नीलगिरी पहाड़ी ही आता है। इलायची पहाड़ी को भी मैं यहाँ दे दिया हूँ, यदि नीलगिरी पहाड़ी नहीं है तो इलायची पहाड़ी पर भी इसका विस्तार देखने को मिलता है। ये बहुत सारी परीक्षाओं में आया हुआ है। देखिए टीजीटी 2005 में, पीजीटी 2006 में, नेट में किस वर्ष आया है मैंने नहीं डाला है, हो सकता है कई बार आया हो। और पीसीएस के कई सारी परीक्षाओं में यह पूछा जा चुका है, ये इंपॉर्टेंट है। जितने भी इसमें आपको रेड करके मैं दिखाऊंगा इधर जनजातियों में, उनको आप सबसे पहले याद करेंगे। गोंड जनजाति मध्य भारत में, ऑप्शन में कई बार मध्य भारत न दे करके क्षेत्र दे देता है, तो ये मुख्यतः बस्तर क्षेत्र में पाई जाती है। राज्य दे देता है तो मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश मुख्य है इसमें। ये देखिए टीजीटी 2009, 2013 में, GIC 15 में, नेट नवंबर 17 में, दिसंबर 15 में, जून 15 में। इस तरह से आप देख रहे हैं कि यह टीजीटी में दो बार पूछा गया। कुछ लोग जानना चाहते हैं क्या जो पुराने प्रश्न है उससे रिपीट होते हैं, निश्चित रूप से रिपीट होते हैं। इसलिए आप लोग टीजीटी या पीजीटी की तैयारी कर रहे हैं या नेट की तैयारी कर रहे हैं तो ओल्ड क्वेश्चन पेपर को ज़रूर से देखिए, उससे कुछ न कुछ प्रश्न ज़रूर रिपीट होते हैं। अगला है कुक्की, ये मणिपुर में पाई जाती है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए ये भी टीजीटी नेट में पूछा गया है। बकरवाल, गुज्जर और हुंजा जम्मू कश्मीर में पाए जाते हैं। तो ये नहीं कि बकरवाल यदि ऑप्शन में जम्मू कश्मीर नहीं रहता है तो हिमाचल सटा हुआ है, कुछ ना कुछ वहाँ पे भी जनजातीय बकरवाल मिल जाएंगे आपको। तो एक चीज़ और ध्यान रखना है कि ये मुख्य रूप से यहाँ पे पाई जाती हैं, परीक्षाओं में इनका नाम आता है, लेकिन कई बार जो मुख्य ये राज्य दिया गया है यदि ऑप्शन में यह नहीं रहता है तो जो उससे सटे हुए राज्य रहेंगे ऑप्शन में उससे आप मैच कराएंगे। आप जानते हैं कि अधिकांशतः इससे संबंधित जो प्रश्न होते हैं मैच द कॉलम टाइप के आते हैं, तो आप आसानी से इसको कर सकते हैं। अगला है गद्दी, कहाँ पाया जाता है? हिमाचल प्रदेश में, धौलाधार श्रेणी में। श्रेणी भी पूछा हुआ है किस श्रेणी में पाए जाते हैं ये, तो धौलाधार श्रेणी में पाए जाते हैं गद्दी। किन्नौर, बकरवाल और गुज्जर ये भी हिमाचल प्रदेश में पाए जाते हैं, ये भी पीएससी में पूछा जा चुका है। मोपला, नायर और चेचू, तो इसमें मोपला और चेचू को पहले याद कीजिएगा, नायर को जब सब तैयार हो जाए तब एक बार रिपीट करेंगे तो इसको भी याद कर लेंगे। यह केरल में पाए जाते हैं। टीजीटी 2009 में पूछा गया है। डाफर गुजरात में पाए जाते हैं, टीजीटी 2009 में पूछा गया। आप सोचेंगे कि 2009 में ये दो अलग अलग क्वेश्चन थे, नहीं, मैच द कॉलम में ये क्वेश्चन आए हुए हैं, इस वजह से दो जगह दिखाया जा रहा है। आगे देखिए भील, गरसिया, सहरिया, मीणा, तो इसमें इतना सारा दे दिए हैं। जो रेड है, मैं बार बार कह रहा हूँ, जो रेड है उसको सबसे पहले याद करना है। क्वेश्चन में यही ज़्यादातर आए हुए हैं, या जो ब्लू कलर से हैं वो भी आपको आए हुए हैं, जैसे इसमें मीणा को मैंने ब्लू कलर से दिखाया है। राजस्थान या अरावली पहाड़ियों में ये पाए जाते हैं भील। देखिए कितने बार नेट में ये बहुत फेवरेट क्वेश्चन है, पीसीएस में, आरपीएससी में भी ये पूछा गया है। संथाल, मुंडा, हो, कोरबा, बिरहोर, असुर और माल पहाड़ियाँ ये झारखंड की जनजातियां हैं। ये मत सोचिए कि ये झारखंड में सबसे, मैं जब तैयारी करता था तो बड़ा कन्फ्यूजन होता था, पश्चिम बंगाल में भी लिखा है इनको, उड़ीसा में भी लिखा हुआ है इनको, छत्तीसगढ़ में भी लिखा हुआ है। मैं परेशान हो जाता था कि, कि आखिर किस में मैं मानूंगा। आप ये मान के चलिए कि जब संथाल देगा तो या तो झारखंड देगा या तो उड़ीसा दे देगा, अगल बगल वाला ही स्टेट रहेगा, ठीक है। कोरबा दे रहा है तो झारखंड दे देगा, छत्तीसगढ़ दे देगा। तो इस तरह से माल पहाड़िया है, हो सकता है उड़ीसा दे दे, झारखंड दे दे, आसपास का ही रहता है, दोनों साथ में नहीं रहता है। तो जिसमें मेजॉरिटी में रहेगा उसके अनुसार आप कर ले जाएंगे। तो अभी यहाँ पे झारखंड दे रहे हैं और मानचित्र पर आप ध्यान डालेंगे जिस राज्य से जो सटा हुआ है, अगर जो वो राज्य जैसे इसमें झारखंड है तो अगल बगल के राज्य में ये पाए जाएंगे, इनका फैलाव पाया जाता है, संख्या उनमें कम होंगी, ठीक है। अगला है खोंड या संथाल। देखिए इसके साथ मैं लिख रहा हूँ झारखंड की सभी, यानी उड़ीसा में जो झारखंड ऊपर पढ़ रहे हैं लगभग वो सभी जनजातियाँ खोंड और संथाल, यहाँ पे भी देखिए आ गया संथाल। तो ये जनजातियाँ एक दूसरे में मिली हुई हैं, संख्या भले यहाँ कम होंगी। तो यदि झारखंड नहीं रहेगा तो आप उड़ीसा को टिक कर सकते हैं या पश्चिम बंगाल रहा तो उसको टिक कर सकते हैं। उम्मीद है जो मैं बताना चाह रहा हूँ वो आप समझ गए होंगे। अब अगला है गारो, खासी और जयंतिया। गारो और खासी से ही स्पेशली प्रश्न आया हुआ है, जयंतिया भी यहाँ पे है। जैसे इसी में आ गया, ये मेघालय में पाए जाते हैं, किस पठार पर? शिलांग पठार पर पाए जाते हैं। लेकिन मेघालय ऑप्शन में नहीं है, गारो खासी दे दिया है तो असम में पाया जाएगा। हो सकता है ऑप्शन असम हो तो असम में ये सटा हुआ है तो ये जयंतिया वहाँ भी पाई जाएंगी, ठीक है। इस तरह से आपको ध्यान में रखना है। मिकिर, बोडो, कार्बी, मिरी और लुशाई ये असम की जनजातियाँ हैं। अब असम में है तो ये नागालैंड में भी कुछ पाई जा सकती हैं, मेघालय में भी पाई जाएंगी। इस तरह से इसको आप समझ कर रखेंगे। लेकिन जो परीक्षाओं में आया हुआ है इससे संबंधित असम आया हुआ है, ठीक है। कितनी परीक्षाओं में आया है आप दाहिने तरफ देख सकते हैं, कितना इंपॉर्टेंट है ये सब चीज़। जब ये परीक्षाएं आप देख लेते हैं कि इतनी बार पूछा जा रहा है तो इम्पॉर्टेंस आपको पता चल जाता है, तो ये याद करने में भी आसानी रहता है। भोटिया, थारू उत्तराखंड और उत्तर प्रदेश में ये पाए जाते हैं। भोटिया और थारू कहाँ पाए जाते हैं? उत्तराखंड और उत्तर प्रदेश में। मुख्य रूप से ये उत्तराखंड में ही ऑप्शन आता है आपको। रंगपा, भूटिया, लेप्चा और लिम्बू ये सिक्किम में पाए जाते हैं। इसमें आप देखेंगे भूटिया ऊपर था भोटिया, दोनों में थोड़ा सा अंतर आप कर लीजिएगा। भूटिया आपका सिक्किम में हो गया, लेप्चा भी इंपॉर्टेंट है, सिक्किम में ये आता है। अगला देखिए बैगा, भील, कोल, सहरिया। भील अभी आप पीछे पढ़े हैं राजस्थान में, देखिए यहाँ भी भील आ गया, मध्य प्रदेश सटा हुआ है तो इसमें फैला हुआ है, ठीक है। इसी तरह से सहरिया जनजाति भी मध्य प्रदेश और राजस्थान दोनों में पाई जाती है। आप जानते हैं कि नामीबिया से आठ चीते भारत के कूनो नेशनल पार्क में लाए गए हैं। कूनो नेशनल पार्क मध्य प्रदेश में पड़ता है, जो मध्य प्रदेश और राजस्थान का बॉर्डर एरिया है। और इसी कूनो नेशनल पार्क के आसपास के एरिया में ये सहरिया जनजातियाँ पाई जाती हैं। इस तरह से आपको उम्मीद है याद रहेगा। उसके बाद से डाफला, खमपत्ती, सिंगपो अरुणाचल प्रदेश में। ये नेट 2014 दिसंबर 2014 में आया हुआ है। गारा गद्दी जम्मू और कश्मीर में नेट दिसंबर 2014 में, मैच द कॉलम में ये सब आए हुए थे। असुर, बिहोर, लेप्चा, कोरबा, देखिए यहाँ पे भी लिखा हूँ झारखंड की सभी जनजातियों को इसके साथ जोड़ सकते हैं पश्चिम बंगाल के साथ। ये नेट में दो बार आ चुका है इससे संबंधित प्रश्न। अदियम, कम्मार, कुंडकप्पू, ये नाम से ही लग रहा है बड़ा अजीबोगरीब है, तो अजीबोगरीब कहाँ चला जाएगा भाषा में? केरल। उसके बाद है जारवा, बहुत इंपॉर्टेंट है ये जारवा, सेंटलीज, औंज, सेंटलीज से ज़्यादा औंज इंपॉर्टेंट है। शैम्पेन भी, शैम्पेन भी, शैम्पेन कई तरह से लिखा मिलता है, तो आप समझ जाएंगे क्या करना है। जारवा को जरवा भी लिखा हुआ मिल गया, जरावा भी मिल जाएगा आपको परीक्षाओं में, तो आप इससे समझेंगे। अंडमान एंड निकोबार की ये सभी जनजातियों को आप याद रखेंगे। आपातानी, डफला, मिसमी, चकमा, ये अरुणाचल प्रदेश की जनजातियां हैं। जो भी रेड से है उसको सबसे पहले तैयार करना। वैसे तो मैं इसमें जो दिया हूँ उसको आपको देखना पड़ेगा, इससे बाहर नहीं आएगा, लेकिन फिलहाल जो रेड से है उसको पहले याद करेंगे आप लोग। जौनसारी, बुक्सा और राजी, ये उत्तराखंड की जनजातियां हैं। इसके अलावा तेईसवां देखिए, अंगामी, नागा, कोन्यक और मिकिर। मिकिर आपको मैं पीछे बताया था असम में, देखिए यहाँ नागालैंड में भी क्वेश्चन में एग्जाम में आया हुआ है, इस वजह से मैं इसको यहाँ पे भी डाला हूँ। यहाँ देखिए ये ब्लू कलर से दिखाए गए हैं नागा को छोड़ करके, तो इनसे प्रश्न बने हुए हैं। अगला है सांसी, सांसी पंजाब में है, परीक्षाओं में नहीं आया है फिर भी इसको मैं डाल दिया हूँ। मुरिया, कोरबा, ये छत्तीसगढ़ की जनजातियाँ हैं। बंजारा और लंबाड़ा आंध्र प्रदेश की जनजातियां हैं। अब आ जाते हैं कुछ विविध तथ्य देख लेते हैं। बहुपतित्व प्रथा किसमें है? जौनसारी और टोडा। और भी जनजातियों में होगा बहुपतित्व प्रथा, लेकिन परीक्षाओं में इन्हीं से संबंधित प्रश्न पूछे गए हैं। बुपला विवाह प्रथा किसकी सामान्य विवाह प्रथा है? तो संथालों की यह सामान्य विवाह प्रथा है। घूमर नृत्य किस जनजाति से संबंधित है? भील से संबंधित है। सरहुल त्योहार कौन सी जनजातियां मनाती हैं? तो मुंडा, उरांव, हो, यानी झारखंड और उसके आसपास के राज्यों में जो फैली हुई ये सब जनजातियां हैं वो मनाती हैं। ये भी देख लीजिए। पैतृक समाज व महिलाओं की प्रभावशाली स्थिति के सह अस्तित्व की विरोधाभासी स्थिति थारू में पाई जाती है। इसको ध्यान में रखेंगे, ये क्वेश्चन आया हुआ है, दो बार पूछा गया है इसी सेंटेंस से करके, इसलिए मैंने इसको डाल दिया है यहाँ पे। भारत की प्रमुख जनजातियों का मुख्य व्यवसाय क्या है उसको यहाँ देख लेते हैं। गोंड का मुख्य व्यवसाय है कृषि एवं पशुपालन, मुख्य रूप से इसको कृषि याद रखिएगा, पशुपालन आ गया तो रहेगा। उसके बाद से कंडरा, खोंड, कोंड, कोंधिया, ये सब एक ही को अलग-अलग जगहों पे अलग-अलग नाम से बुलाया जाता है, ये एक ही जनजाति है। ये किस व्यवसाय से जुड़े हुए हैं? बांस के बर्तन के व्यवसाय से जुड़े हुए हैं। ये छत्तीसगढ़ असिस्टेंट प्रोफेसर 2014 में प्रश्न पूछा गया था। भील और जौनसारी ये कृषि करते हैं।
खासी झूम कृषि करते हैं, गद्दी चलवासी पशुचारण करते हैं और मिकिर झूम कृषि करते हैं, संथाल कृषि करते हैं और टोडा जनजाति पशुपालन और वन वस्तु संग्रह से अपना जीवन निर्वहन करते हैं। भारत की प्रमुख जनजातियों से संबंधित कुछ अन्य महत्वपूर्ण तथ्य हैं, उसको देख लेते हैं। इसमें देखिए, जनजातीय कल्याण समिति ने भारतीय जनजातियों को चार श्रेणियों में वर्गीकृत किया है। अगला है, भारत में जनजातियों के निर्धारण का आधार सांस्कृतिक विशेषीकरण एवं विभिन्न आवास है। इसको याद रखेंगे, ये सब परीक्षाओं में आए हुए हैं, उसको मैं यहाँ पे दे रहा हूँ। गद्दी, बकरवाल, भोटिया आदि जनजातियाँ अपने पशुओं सहित, ध्यान दीजिएगा, पशुओं के साथ ठंड के मौसम में पहाड़ों पर बर्फ गिरने के कारण घाटियों में चली जाती हैं और पुनः गर्मी का मौसम आने पर पहाड़ों पर जाकर रहने लगती हैं। इसी मौसमी स्थानांतरण को ऋतु प्रवास कहा जाता है। इससे भी संबंधित प्रश्न आया है, ऋतु प्रवास क्या होता है? तो इसमें लोग अपने पशुओं के साथ प्रवास करते हैं, वो है ऋतु प्रवास। उत्तर प्रदेश में थारू तथा उत्तराखंड में जौनसारी सबसे बड़ी जनजाति है जनसंख्या के हिसाब से। थारू दीपावली को शोक पर्व के रूप में मनाते हैं। कौन सी जनजाति शोक पर्व के रूप में मनाती है दीपावली को? तो वह है थारू। अंडमान और निकोबार समूहों के आदिवासी किस प्रजाति संबंधित है? निग्रोइड प्रजाति से संबंधित है। जरवा, देखिए ये प्रश्न आया था इसी तरह जरवा लिख के, जारवा मैं आपको बताया था, तो इस पे नहीं जाएंगे, थोड़ा बहुत प्रोनाउंसिएशन में हिंदी में इधर उधर आपको मिलेगा, आपको समझ जाएंगे उस। जरवा भारत की सर्वाधिक आद्य जनजाति है। सबसे भारत की आद्य जनजाति क्या है? जरवा या जारवा। टोडा जनजाति के ग्रामीण अधिवासियों का प्रारूप कैसा होता है? मधुमक्खी के छत्ता के समान होता है। नागा जनजाति की बस्तियां सामान्यतः कटक शिखरों पर अवस्थित होती हैं। दोस्तों, इस वीडियो को बनाने में थोड़ा सा समय मुझे लगा, स्वास्थ्य ठीक नहीं था, फिर भी इसको बहुत ध्यान से मैं बनाया हूँ। फिर भी मैं मान के चलता हूँ कि कॉपी पेस्ट करने में, हर वीडियो में मैं आप लोगों से कहता हूँ, कॉपी पेस्ट करने में कहीं ना कहीं कोई त्रुटि हो जाए तो उसको कमेंट करके अवश्य बताइएगा, ताकि मैं उसको पिन कमेंट के माध्यम से उसमें संशोधन कर सकूं। इसलिए आप लोग कहीं भी त्रुटि हो तो उसे मुझे अवश्य बताने का कष्ट कीजिएगा। जैसे बुक्स वाला मेरा वीडियो पड़ा हुआ है, सिद्धांत वाला जो वीडियो पड़ा है थाट संबंधित, उसमें दो तीन चीज़ें गलत मिल गई हैं, कुछ लोगों ने कमेंट किया था, तो उसको मैं पिन कमेंट के माध्यम से डाला हूं, उसको आप लोग चेक कर सकते हैं। यह वीडियो यदि आप लोगों को पसंद आए तो लाइक अवश्य कीजिएगा। विश्व की जनजातियों पर भी मेरा वीडियो दो चार दिन में आपको उपलब्ध हो जाएगा। इससे तीन क्वेश्चन तक परीक्षाओं में पूछे गए हैं, नेट में भी क्वेश्चन आया हुआ है, पीजीटी और टीजीटी। टीजीटी में तो विश्व की जनजातियों से अधिकांश प्रश्न पूछे जाते हैं, तो इसको मैं तीन चार दिन के अंदर अपलोड कर दूंगा। बहुत बहुत धन्यवाद।